Delhi में रह के अगर आप पहाड़ देखना चाहते हैं, जंगल देखना चाहते हैं और एक ऐसी जगह बैठना चाहते हैं जहां से आपको बिना पैसे लगाए हिमाचल वाला फील आने लग जाए, तो वो जगह है JNU में PSR. JNU वैसे तो अपनी पढ़ाई के लिए, अपनी पॉलिटिक्स के लिए जाना जाता है, लेकिन Delhi में रहते हुए एक खूबसूरत जगह होने का भी इसे गौरव प्राप्त है। वो जगह है Parth Sarthi Rocks, जो यहाँ तो आज मैं आपको ले जाने वाला हूँ JNU के उस बेहतरीन जगह पे, आपको दिखाने वाला हूँ वो जगह और वो क्यों इतनी खूबसूरत है, वो नज़ारे आप देख के खुद डिसाइड कर लेंगे। अब हम आगे बात करें अगर कि यहाँ पहुँचना कैसे है। जब भी आप सबसे नज़दीकी मेट्रो जो है Munirka या Hauz Khas उतरते हैं, वहाँ से आपको JNU आना है। JNU main gate आने के बाद अगर आप यहाँ पे कोई रहता है तो आपकी एंट्री करा देगा और नहीं रहता तो आना मुश्किल है। वहाँ से main gate से जैसे ही आप आगे आएंगे, सीधे रास्ता पकड़ के T-Point तक आपको आना है। वहाँ से बाएं हाथ में मुड़ना है। रास्ते थोड़े से कंफ्यूजिंग हैं और आगे बढ़ते जाना है और फिर आपको Parth Sarthi Rocks का रास्ता मिल जाएगा। और एडमिन क्रॉस करते हुए जैसे ही आप पहला जो कट आएगा उसको छोड़ते हुए दूसरे कट के पास पहुंचेंगे जो लाइब्रेरी की तरफ रास्ता जाता है, उसके जस्ट सामने एक गेट दिखेगा जो आजकल गेट बंद रहता है, उसके बगल से एक रास्ता है जो PSR जाता है। अब इन रास्तों पे चलते हुए आपको एहसास होगा कि शायद ये उतना खूबसूरत नहीं होगा जितना लोग इसे समझते हैं या हाइप करते हैं। शुरुआती दौर में आपको थोड़ी सी निराशा हाथ लग सकती है, सिंपल रास्ते दिखेंगे आपको, जाते हुए लगेगा कि वहाँ पे टैंकर खड़ा है ये जो भी है, लेकिन जैसे ही आप उस एरिया में पहुँचते हैं जो खुला हुआ एरिया है, जहाँ चारों तरफ आपको सिर्फ सपाट सा स्पॉट दिखेगा और ऊपर एक पहाड़ सा दिखेगा, जगह दिखेगी, तब आपको खूबसूरती का एहसास होगा। और उससे भी खूबसूरत, ज़्यादा खूबसूरत आपको तब लगेगा जब आप उस पहाड़ पे चढ़ने लग जाएंगे। जैसे जैसे आप ऊंचाई पे चढ़ते जाते हैं वैसे ही आपको जो बाहर की दुनिया है वो नज़र आने लगती। PSR ऊंचाई तक जाने का रास्ता नहीं है, वो एक नज़रिया है जहाँ पे आप जैसे ही ऊपर जाते हैं आपको कुछ और भी दिखता है। शायद JNU भी कुछ वैसा ही है। जैसे जैसे आप पढ़ाई करते जाते हैं दुनिया के बहुत सारे तिलिस्म आपको नज़र आने लग जाते हैं और दुनिया ज़्यादा खूबसूरत लगने लग जाती है। अब हम PSR की बात करें कि यहाँ क्या खूबसूरत है, लोग क्यों आना चाहते हैं, तो उसमें बातें करें कि लोगों के पास अलग अलग वजह होती है। पढ़ाई करने के लिए JNU के पास लाइब्रेरी है, रीडिंग रूम्स हैं, हॉस्टल है, लेकिन बैठने के लिए सुकून से एंजॉय करने के लिए एज ए कपल भी आप जाना चाहते हैं तो PSR है। अलग अलग लोग सुबह अगर हम बातें करें तो सुबह का नज़ारा बहुत खूबसूरत होता है PSR का, सूरज निकल रहा होता है, लेकिन JNU में सुबह थोड़ी लेट होती है। ज़्यादातर लोग रात में जगना पसंद करते हैं, पढ़ना पसंद करते हैं, घूमना पसंद करते हैं, तो यहाँ के लोग सुबह थोड़ा कम उठते हैं। मुझे सुबह उठना पसंद है और मैंने बहुत सारे वीडियो जो बनाए हैं PSR पे बनाए हैं और वो सुबह के वीडियो हैं। तो सुबह अगर आप जाते हैं आपको एक अच्छा नज़ारा मिलेगा और भीड़ कम मिलेगी। सुबह अगर आप जाते हैं आठ नौ लोग वैसे लोग आपको दिखेंगे और आप काफ़ी खामोशी से बैठ के कुछ भी अपना जो भी काम करना है वो काम कर सकते हैं, बैठ सकते हैं। ज़्यादा खूबसूरत लगता है PSR शाम को, क्योंकि उस समय भीड़ भी होती है और सूरज ढल रहा होता है और एक लालिमा सी होती है उस पूरे के पूरे पेड़ों के पीछे, वो वो नज़ारा बहुत खूबसूरत है। अब बात करें कि PSR में बैठ के आप क्या-क्या देख सकते हैं। जब भी आप PSR में बैठेंगे, खासतौर पे जो ऊपर वाला पहाड़ है वहाँ अगर आप बैठने की कोशिश करें तो वहाँ बैठ के आपको बहुत अच्छा सा लगता है, क्योंकि आपको लगता है कि जो बाकी लोग हैं उनसे आप काफ़ी ऊंचे हैं।
और काफ़ी दूर तक देख पा रहे हैं। वहाँ से अगर आप बैठ के देखने की कोशिश करेंगे तो आपको आईआईटी दिखेगा, आपको कुतुब मीनार दिखेगा, जो अगर बरसात के बाद अगर देखेंगे तो कुतुब मीनार बहुत क्लियर दिखता है, और अगर बारिश नहीं हुई आप ऐसे देखते हैं तब भी आपको नज़र आ जाएगा। JNU की जो लाइब्रेरी है, जो काफ़ी ऊंची और बड़ी लाइब्रेरी है, वो वहाँ से नज़र आती है। और भी अगर आप देखेंगे तो वसंत कुंज और इस जोन के जो चीज़ें हैं वो थोड़ा बहुत आपको नज़र आएंगी, लेकिन अगर आप शाम को बैठते हैं तो एक डूबते हुए सूरज से ज़्यादा खूबसूरत कुछ नहीं लगता, तो वो नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। और सबसे बेहतरीन जो अगर आप होशियार हैं, आपको पता है कि आप क्यों जा रहे हैं वहाँ पे, तो शाम को जब चिड़िया और जो भी उड़ने वाली चीज़ें होती हैं वो जब वापस लौट रही होती हैं उस लालिमा में, सूरज की हल्की हल्की रोशनी डाउन हो रही होती है, लोग अपने घर की तरफ लौटने की कोशिश करते हैं और ये चिड़िया जो वापस लौट रही होती हैं, अगर वो नज़ारा आपको मिल रहा है तो वो बहुत खूबसूरत नज़ारा है। फिर रात का भी नज़ारा वहाँ से बहुत खूबसूरत है। अगर वहाँ से आप बैठे हैं तो आपको प्लेन जो जाते हैं ऊपर से वो बहुत खूबसूरत एहसास है, क्योंकि यहाँ से एयरपोर्ट नज़दीक है और प्लेन काफ़ी नज़दीकी से जाते हैं, तो बहुत बार इस एहसास के लिए भी आप वहाँ पे बैठ सकते हैं। ये सारे व्यू आपको तभी मिलेंगे जब आप PSR आएंगे और PSR आके इन चीज़ों को आप एंजॉय करेंगे। और PSR पे वीडियो बनाने का एक रीज़न ये था कि जब जो मैंने लास्ट वीडियो बनाया था वहाँ PSR के बारे में बातें नहीं की गई थी, जबकि PSR मुझे बहुत पसंद है। उस बार मेरे पास PSR के वीडियोज़ नहीं थे, इसलिए शायद मैंने उसको शामिल नहीं किया, लेकिन आज मैं बता रहा हूँ PSR के बारे में। पेड़ जितने हैं वहाँ पे वो बहुत खूबसूरत हैं, और जो एक और ख़ास बात है, जो ओपन थिएटर है PSR में वो बहुत खूबसूरत है। जैसे आप पहाड़ की तरफ जाते हैं वो रास्ता अगर आप नहीं लेंगे तो नीचे एक ओपन थिएटर है, वहाँ जाने का जो नज़ारा है वो बहुत खूबसूरत है। आप जैसे ही जाएंगे काफ़ी शांत रहता है, उधर बहुत कम लोग जाते हैं, लेकिन वो भी बहुत खूबसूरत है। जैसे ही आप उतरते जाएंगे नीचे वो जाते जाएंगे उस रास्ते पे, वो एक अच्छा रास्ता है, चिड़िया की आवाज़ आ रही होगी, आपको काफ़ी खामोशी होगी। और जैसे ही आप नीचे उतरेंगे वहाँ पे एक पेड़ भी है जो पीले रंग का भी, इस मौसम में तो पीले रंग का उसके पत्ते हैं और वो बहुत खूबसूरत लग रहा है। उसके साथ आप नीचे जाएंगे एमपी थिएटर में, वो दीवालें और सारी कुछ, जहाँ पे दीवालों में बहुत लोगों ने अपनी कलाकारी करी हुई है। यंग जनरेशन किताबों में और बाकी जगह जब उनको लिखने से फुर्सत मिल जाती है तो दीवालों पे लिखना पसंद करते हैं। उनको लगता है कि जब हम दीवार पे नाम लिख देंगे तो हमारा नाम अमर हो जाएगा, तो शायद उनको एहसास नहीं है कि दीवालों पे नाम जो अमर वाली बात है वो इस वाली दीवार की बात नहीं है। आपको लोगों के जहन में अपना नाम लिखना होगा, वो करना होगा। उन दीवारों का वहाँ मौजूद होना और वहाँ लिखना ये दिखाता है कि JNU में पढ़ने वाले या आने वाले लोग भी बाहर वाले लोगों जैसे ही हैं, यहाँ कुछ अलग नहीं हैं वो लोग। हर इंसान के अंदर जो प्रवृत्ति होती है किसी भी बेहतरीन इमारत को ख़राब करने की, वो यहाँ भी है, वहाँ आपको नज़ारा दिखेगा। लेकिन ओवरऑल ये एक खूबसूरत जगह है जो बहुत तरह के एहसास आपको करा सकती है। मोर भी आपको दिखेंगे, चिड़िया भी दिखेंगी। तो इस सारी बातें आपको एंजॉय करना है तो आपको PSR आना पड़ेगा। Delhi का बेहद खूबसूरत स्पॉट है और अगर आपको JNU गेट में एंट्री नहीं मिल रही है तो आपको मेहनत करनी चाहिए और JNU एंट्रेंस क्रैक करना चाहिए और यहाँ का स्टूडेंट बन जाना चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, लगातार बने रहिए, ऐसे ही देखते रहिए, ऐसे ही वीडियोज़ आपको आते रहेंगे। और जिस तरह का वीडियो आपको चाहिए आप कमेंट करके बताइए। इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।